हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आप सभी का मेरे YouTube channel Pariska technical में स्वागत है। दोस्तों, मैंने कुछ दिनों पहले एक video बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पीसी में Realtek का HD audio manager नहीं शो हो रहा है तो आप उसे कैसे ला सकते हैं, क्योंकि उसके बिना ना ही हमारे पीसी में हमारा हेडफोन काम करता है और ना ही हमारे हमारे पीसी में हमारा माइक काम करता है। तो जिन लोगों ने उस video को देखा उनकी problem का पूरी तरह से solution हो चुका है, लेकिन जब उस video के मैंने कमेंट्स पढ़े तो मुझे पता चला कि कई लोगों के problem का solution अभी तक नहीं हुआ है, तो उनका problem का solution इस video में है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर कंट्रोल पैनल में दिखा देता हूँ कि मेरे पीसी में अभी Realtek का HD audio driver वो इंस्टॉल किया हुआ है। आपके कंप्यूटर में भी यहाँ पर इंस्टॉल किया हुआ होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे देख लीजिए कि यहाँ पर इंस्टॉल किया हुआ है। और मैं आपको चलिए मैं लार्ज आइकन्स में भी दिखा देता हूँ कि इंस्टॉल यहाँ पर होने के बावजूद मेरे कंप्यूटर में Realtek का HD audio manager जो होता है वो यहाँ पर मिसिंग है। और मैं इसके प्रूफ करने के लिए यहाँ पर सर्च करके भी दिखा देता हूँ। तो ये मैं Realtek लिख रहा हूँ तो यहाँ पर नो आइटम्स फाउंड लिख दे रहा है। तो आप, आपको विश्वास हो चुका है कि मैं जो video बना रहा हूँ बिल्कुल जेन्युइन है और कोई भी फेक video नहीं होने वाला है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि उस ऑडियो ड्राइवर को अनइंस्टॉल करना है। तो उसके लिए अनइंस्टॉल एक प्रोग्राम करना है और Realtek का HD audio manager जो है नीचे दिख रहा है उसको अनइंस्टॉल करना है। अगर यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है तो आपको कुछ भी नहीं करना है और यहाँ दिख रहा है तो आपको अनइंस्टॉल इसे कर देना है। तो अनइंस्टॉल करने के लिए अनइंस्टॉल पर क्लिक करें और ये अनइंस्टॉल का प्रोसेस चालू हो जाएगा। यहाँ पर पॉपअप आएगा येस और नो का, तो आपको येस कर देना है और ये अनइंस्टॉल का प्रोसेस चालू हो चुका है। अनइंस्टॉल होने के बाद आपको यहाँ पर रीस्टार्ट के लिए एक पॉपअप आएगा, उसको आपको फिनिश पर क्लिक कर देना है और आपका कंप्यूटर रीस्टार्ट हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद यहाँ पर आपका कंप्यूटर से वो पहले वाला Realtek HD audio driver uninstall हो जाएगा और वो आपको नज़र नहीं आएगा। तो उसको प्रूफ करने के लिए मैं यहाँ पर फिर से आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर कंट्रोल पैनल में जा कर के कि मेरे में से अभी पूरी तरह से अनइंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ पर मैं कैटेगरी में जा कर के कैटेगरी करता हूँ और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे में से अभी Realtek का HD audio driver जो होता है वो अनइंस्टॉल हो चुका है। ठीक है, और मैं आपको यहाँ लार्ज आइकन्स में भी करके दिखा देता हूँ कि अभी भी मेरे पास Realtek का HD audio manager जो होता है वो नहीं है। तो आप बिल्कुल विश्वास रखें दोस्तों, आपके problem का पूरी तरह से solution होगा।
तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये फाइल जो दिख रहा है आपको मेरे कंप्यूटर स्क्रीन में, ये फाइल आपको चाहिए। ये कहाँ मिलेगी आपको फाइल, ये मिलेगी मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, मेरे गूगल ड्राइव की लिंक में। आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर लें और अपने कंप्यूटर में पेस्ट कर लें या सेव कर लें। तो इसको आप डाउनलोड कर लिए होंगे। तो अब यहाँ पर इसको एक्सट्रैक्ट करना है। तो एक्सट्रैक्ट ऑल पर क्लिक करके यहाँ पर सबसे पहले इसको एक्सट्रैक्ट करना है। कुछ नहीं करना दोस्तों, एक्सट्रैक्ट होने के बाद सिंपली इसे इंस्टॉल करना है और आपका प्रॉब्लम का solution तुरंत ही मिल जाएगा। तो सब जब तक ये एक्सट्रैक्ट हो रहा है तब तक देख सकते हैं कि कुछ देर लगेगा और आपका ये फाइल एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। तो एक्सट्रैक्टेड फाइल वहाँ पर आपको मिल जाएगी। इस पर सिंपली डबल क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं आपको डबल क्लिक करके दिखा देता हूँ और ये सीधा इसको इंस्टॉल कर लेना है। सेटअप में डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको ओके करना है और ये आपका इंस्टॉलेशन का प्रोसेस चालू हो चुका है। तो ये एक स्टेबल वर्जन है दोस्तों और ये Windows 7, 8 और 10 तीनों में काम करता है और 32 बिट और 64 बिट सभी के लिए ये वर्जन है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आप अच्छे से रहें और ये आपका प्रॉब्लम का solution पूरी तरह हो जाएगा। तो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है और फिर से हमारा पीसी रीस्टार्ट होने के लिए तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर फिनिश पर क्लिक कर देना है और आपको अपना पीसी रीस्टार्ट कर लेना है। अब रीस्टार्ट करने के बाद आपका प्रॉब्लम का solution हो चुका है दोस्तों। अब आपको कुछ भी नहीं करना है। मैं आपको यहाँ पर जस्ट सिंपली दिखा देता हूँ अपने कंट्रोल पैनल में कि मेरा Realtek का HD audio manager आ चुका है, जिसके लिए हमने इतनी मेहनत की है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ प्रोग्राम में कि यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है फिर से Realtek का HD audio driver, जो कि एक स्टेबल वर्जन है। और मैं आपको यहाँ लार्ज आइकन्स में अब जाकर दिखाता हूँ। तो ये हमारे पास HD audio manager आ चुका है और इसी के लिए हमने इतनी मेहनत की है। तो अब जो आपका माइक और हेडफोन नहीं काम कर रहा था उसके लिए यहाँ पर एक सिंपल सेटिंग करना है। आपको यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर टिक मार्क कर देना है और ओके कर देना है। आपका फ्रंट का जो माइक होता है और हेडफोन होता है वो इनेबल हो जाएगा। और एक सेटिंग और भी कर देना है, यहाँ पर सेपरेट ऑल इनपुट में ही टिक करके ओके कर देना है और ये कुछ लोड होगा और आपके वीडियो का पूरा जो मेहनत है यहाँ पर रंग लाया है। तो यहाँ देख सकते हैं कि सारा चीज़ हो चुका है। तो अगर आपको वीडियो मेरा पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल Pariska Technical को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों। अगर आपको ऐसी वीडियो और चाहिए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक।